जहिंद स्टुडेंट तो इस वीडियो में आज बात करने वाले ICR को लेके बहुत बढ़ा अपडेट यहाँ पे आया है जो भी स्टुडेंट इस तरह का है मतलब आपका फोटो अगर रिमूब हो गया है या फोटो आपका फोटो से मैच नहीं कर रहा है इस तरह का क्वेरी को लेके यहाँ पे दिया गया है साथ में एक और पर आपडेट दिया गया है जिन स्टुडेंट का हो सकता है सेंटर दूर हो गया हो या फिर उस साथ चलिए यहां पे सबसे पहले आपको क्या करना स्क्रीन पर टाइप कर देना NTA I C A R सिंपली आप इस तरह से टाइप करके आप कर सकते हैं आराम से फॉर्म को अपला NTA I C A R आप जैसे ही टाइप उसके बाद आपको सर्च कर लेना है आपका देखे इस तरह से पेज खुलेगा यहां पे यह मेरा NTA I C A R का पोर्टल है इसके नीचे जब आईएगा तो यहां पे आपको इस तरह से मिल जागे यहां पर देखे रिमूब इमेज इस तरह कहीं देख रहा है जब किलिक किजेगा तो आपको सिं्पलि यहां लोगिन का अपसन दिखेगा आपको यहां पे लोगिन कर लेना है और इसको जिहक खांग तो इस HA21 क क्या करना होगा यहां पर देखैंगा यहां पर देखिए application हम आपको simply login लेके अगला page पे लेके चलते हैं यहाँ पे अब देखिए हमने यह सारा कुछ इसमें डाल दिया है अब यहाँ पे sign in लेते हैं और लेने के बाद जो है एक नया page खुलेगा इस तरह से आपका अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपका सारा चीज अपडेट देखाएगा इसमें आपको वही image जो है upload करना है जो आपका खराब हुआ हो तो आपको क्या करना है एक बर confirmation page पे चले जाना है यहाँ पे जैसे जाईएगा तो यहाँ पे देखिए आपका यह download का option देगा तो आपको query type select करना जिसे इस पे क्लिक की जाए देखिए request for exam center change after display of admit card आपको जो है यहाँ पे admit card जो है request करना है center change के बारे में और यहाँ पे देखिए mistake in identification आपका कोई भी identification type अगर गलत हो गया तो यहाँ पे change कर सकते हैं आप अपना subject और course change कर सकते हैं not able upload photograph signature यह अगर आपका ग दिया हुआ है आप एक बार इसको read कर लेंगे तो सारा कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा आप जितना भी आपका problem जो भी है वो यहाँ पे सारा जो है आप change कर सकते हैं नहीं तो अगर कुछ अलग problem है इसमें option में नहीं दिख रहा है तो आप अधर पे click करेंगे और यहा आपका query है यहाँ पे आप जो है JPG या PDA format में आप अपना यहाँ पे जो है उसका document साथ में लगा सकते हैं यहाँ सब यहाँ आपको जो है फोटो घ्लत भी अप्लोड हुआ है तो यहाँ पे देखें सिंपली आएंगे तो विए इमेज यहाँ दिखेगा इस पे आप एक ब इमेज फी रिसीप्ट यह सारा कुछ चिक कर सकते हैं यहाँ पे देखिए यहाँ जो आपको दिख रहा है इमेल कनफोर्मेशन पेज और यहाँ वेरिफाई मोबाइल नमर इस सब जो है टीक लगा नहीं है तो इस पर क्या करना है आपको एक बार क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए इस तरह से खुलेगा आप यहाँ पर आप जो है डालिएगा और सेंड ओटीपी पर क्लिक किजिएगा तो आपका ओटीपी अपने फोन पे चला जाएगा यहाँ अपडेट नहीं कर रहे हैं बाद में करेंगे आप लोग को समझाने के लि रिसेंट सेंटर चूज के लिए दिया है उसमें आपको इमेज अभी चूज करने के लिए दिया है और रेजिटर क्वेरी में जाके आप अपना सेंटर भी change करभा सकते है हलाकि हो सकता है उसका अग्छला आप्संदेगा जैसला कि इसका एकजाम जो है, आपको सात तारिक क होने वाला है तो उससे पहले जो है आपका सेंटर का हो सकता है option दे नहीं तो आपको हाँ पे जाकर query में जाकर आप दे सकते हैं जिस तरह भी हेंचु दिया है उस तरह हो सकता है ये देगा तो इससे तो तैय हो गया है आज image confirmation करवा रहा है तो एक से दो दिन made meet card आहीं जाएगा तो जो लोग हमारे इस चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह का information मिलते जाएगा साथ में एक बार और बता दे जैसे छोटा मोटा कोई नेटेश आता है कि exam date बढ़ा दिया उसका में वीडियो बनाऊंगा तो मुश्की से 35 से 30 से केंड का बनेगा तो वो समय वीडियो नहीं बनाता हूँ हमारे वेबसाइट ओफिसल वेबसाइट जो है examtantr.in वहाँ पे मिल जाएगा जिसका लिंक जो है description box में दिया हुआ है उस लिंक पे जाके आप हमेशा ICR से अपडेट रह सकते हैं तो चलिए धन्यवाद फिर मिलेंगे next अपडेट के साथ जय हिंद